नवस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं जैसे कि मेरे पास एक अहुजा का BTZ 1000W का एंप्लिफियर रहा है दोस्तों सफ्रेंस इस सेट में कस्टमर का कहना है कि अचानक चलते जलते इसका 20 जोन डेड हो गया दुआ देख करके और अजीब साब आज करके तो फ्रेंस मैं कुछ इस प्रकार से मैं इसे ओन करके दिखाता हूं जैसे मैंने ओन किया तो वाकरी दोस्तों देख सकते हैं वान जोन ही इसका ओन है और सेलेक्टर स्विचे सारे ओन हैं फिर भी यह सेट बीजोन में आफ है और हाँ दोस्तों मैंने यह वालूम को आफ किया तो पता चला कि इसका वालूम भी खराब है साध इसका माईने सेट वाला कोई लेक्स टूटा होगा होगा या वोलूम टूटे भी होगा सो डिरेक्ट हो जा रहा है वेल दोस्तों ये तो है यही लेकिन हम वीजोन का प्रॉलम सॉल करना है में चुकि कस्टमर का कहना है कि वीजोन अचानक सा अजीब सावाज करके सेट धुआ दे करके काफी बंद हो गया है ओके दोस्तों बने रही है हमारे चैनल पर मेरा नाम है आलोक और निव वारत एलेक्टोनिक मेरा दुकान का नाम है दोस्तों जैसे कि बराबर बताता हूं कि जब भी आप कोई सेट खोलें तो बारीकी से उसको निगरानी करें और देखें जैसे ही मैंने सेट को डखकन खोल करके देखा तो मैंने पाया कि इसके जो स्टेप देंट आउप स्वार है उसके जो टूड एल से जो 4 0,40 का टेफिंग निकलता है कि इसकी सब्सक्राइब मैं 20 गजमेन है ब्रिच रिक्टिफइर से अलग हो चुके है क्यूंकि सब्सक्राइब जब भी सोर्टिंग काफी बड़ी तयरी कैसे लगने पर या तो व हूनिष पट्रिट का शार्ट हो जाते है सुरी जीरो चालिस वो डिसकेनेक्ट हो जाते हैं कुछ इस परकार से सो फ्रेंस मैं आपको बता दूं कि ये दो पार्ट में बने हुए होते हैं और देख सकते हैं इसके ये वाले जोन में किस तरह से ये सुर्ट के Clifford ूटा 150 ऐसके जब ये जोनिसका बार बार रीच्ट होच्ट है अभीजो सब्सक्राइब कि यह क्रणा चाहिए दॉन कंदेंसर उपन होने से वह उता है theoretical किसी प्रोफर बनेंगे नहीं तो रेक्टिफियर पे वो लोड पड़ता है सो फ्रेंस फिर से मैंने इस सेट को आउन किया और आउन करने के बाद पाया कि वही जोन इसका आउन नहीं हो राचुकी नहीं होंगे क्योंकि डेक्टिफियर के जाह सारे तार हीटो करके हटे हुए है वह सब्सक्राइब है कि मैं कॉछ इस परकार से समें हरेक जोन में दो पाट होते हैं लेफ्ट घॉर्ट तो चलियए मैं से सबसे लेजिव्ट राइट मैं इसे चेक करेंगे मेटर के साहता से कि इनमें कॉन सा मॉस्फेट या कोन सी टंशर खराब है आप पैक्षेकश करन कैम मैं कि अगर आप हमारे चैनल पर ने हैं कि हमारे चैनल को सभ्राइब करें कre in जयर करें पल दोस्तों देख रहा हैं जिस फरकार से मैं आपको चेक करा करा रहा हूं इस प्रकार से इसमें रिफ्ट असले साइड में तो हमारा लग वह ठीक अउन्च nep रता रहें कि leg tota सब्सक्राइब दोस्तों और जैसे मैंने राइट बाले पर चेक किया तो पता चल रहा है कि यह हमारा सब्सक्राइब दोस्तों आप कुछ इस प्रकार से चेक करना है जैसा कि मैं आप दिखा रहा हूं किस प्रकार से टांश्टर हमारा सब्सक्राइब दोस्तों ने के लिए हमें सबसे पहले किलेक्टर का वायर और इमीटर का बलू वाले रेड़ वाले कलेक्टर का वायर को अटाना परता है इससे हमें कंफर्म नेशन मिल जाते हैं कि हमारा कौन सा पार्ट का टाज्टर एक्चली खराब है सब्सक्राइब दोस्तों आपको दिखा रहा हूं कुछ इस प्रकार से इसे वायर जो है लगे हुए सो किस प्रकार से इसमें 44-45 का ओम्स का रेड़ रेड़ एसन्स हो कर रहे हैं चुकि हमें लगता है कि यह साइड का ठीक है बहले से फुली कंफर्म करने के लिए हमें सबसे पहले लेफ्ट वाले का जो है वायर को डिस्कने कर रहा है पड़ेगा इससे पहले हम दोनों ही साइड वाले के टांश्टर जो लगे हुए है छेसे का प्यार उनको हम कर फुली चेक कर लेते हैं जैसे कि मैं आप कर रहा हूं तो कई बार हमें कैमरा पर ध्यान नहीं रख पाता है जिस विए से मैं दिखान नहीं पाता हूं इसके लिए कर दोस्तों आप बने रही है हमाने चैनल पर सो मैंने जैसे कि बता है कि आपको इसको डिसकनेक कर लेना है वायर को कुछ इस परकार से और हां दोस्तों आपसे अनुरोध है कि मैं जो भी कोई नए वीडियो बनाओ तो क्रिपिया आप इससे फुल वाच करें अगर आप क्योंकि दोस्तों मैं आपसे अनुरॉद करता हूँ कि अगर आप नय हैं या हमारे जो भी सब्सक्राइबर है पराने वी हैं उन से अनुरॉद है कि आप फुल बाच करें और लाइक करें शेयर करें हुआर और कोमेंट भी करें जो कोमेंट करें तो आप फुल निदू जो जिस परकाई का फॉल्ट होड़ा है उसके विसे मैं पूरी चान करी हमें बता हैं क्योंकि आधिया दूरे कोमेंट में मैं रिप्लाई नहीं कर भाता हूँ so friends, जैसे कि मैंने दिखाया कि बताई कि इसे disconnect करने के बाद आप चेक कर से जैसे मेने इसे disconnect किया तो पाया कि ये fully jacked का है 3blat ko जो parallel Chair को जो parallel में लागे हुए सारे लिगोड कर रहे और हां दोस्तो ये把它 control करने के लिए हमें फिला वायर है उसे भी disconnect कर लेंगे से यह यह लंग वाला मालतने हैं वह कि अजलैते वाला होते हैं चरकान प्रमणेद मैने इसको ड्नें दोम पाइसष हमारा इस संहीत पाया हूं तेया हैं χढ़ि एक ओर लगा हुआ इसमें देख लेते हैं जैसे ही मैंने इसे चेक हिए तो पपाय कि फुली सोटेज बता रहे हैं एमीटर वेस्ट क्लेकटर तीनों से ही तो कि दोस्तों इससे पहले तो इसा हमें से इसका जो मडूलर है उसमें बाहर निकालेंगे सो देख सकते हैं दोस्तों किस प्रकार से अगर टांश्टर फुली सोटे हो जोता है तो यह वायरबॉंड के रिस्टेंस देख रहे हैं इसमें किसी के टिकनीशन यह गलती से यह लगा हुए है जो कि ऐसा नहीं लगाना चाह है इसके वज़े से सेट में काफी सारी प्रसानिया हो सकती है क्योंकि कई बार लोग वायरबॉंड के रिस्टेंस का मान नहीं ध्यान दे करके कोई भी लगा देते हैं जिसके करण से उस समय तो सेट आपका ओन हो जाएगा बट लोड जैसे ही दीजिएगा तो यह किसी और नहीं बिमारी का में परिवातन हो जाता है जिसके करण से टिकने से उसको प्रोब्लम होता है फॉल्ट को ढूंडने में ओके दोस्तों खैर छोड़िये जैने में तो इसे ठीक करूंगा और कैसे करूंगा सो मैं आपको दिखाऊंगा तो बने रहे हैं आप हमारे चैनल पर ऐससे पहले हम इसे डीbellOrs जो लगे हों जो कि ऊपन हो चुके हैं योऊ मेरे नहीं का रईजन है क्योंकि फुलीग होता, तो कई बार रिक्टिफेर पार सार्पों हो जाते हो नहीं तो हीट हों करके उसका मंन्मम छोड़ देते हैं इस तो एननेacz को उब्ले हो सकता है आं ज चेक करेंगे और चेक करके मैं आपको दिखा रहा हूं तो फ्रेंस आपको पताए कि रेक्टिफएर किस तरह से चेक करना है फिर भी मैं आपको समझा रहा हूं बजर मूड में या डायोड मूड में कंफर्म करना पड़ता है जैसे मैंने बजर मूड में चेक जिए तो पता चल रहा है कि ओपन लीस हो कर रहे हैं कि दोस्तों सो थोड़ी दिक्का थोड़ी है मुझे मिटर का प्राउड को लगाने में क्योंकि कंजिस्टेट है वैसे तो इसे इट्सिंग को खोलने से ही कंफर्म होता बाट चलिए फिर भी कि कोशिस करके देख रहा है ओके दोस्तों अब इसे हम डायोड मूड में कंफर्म क और दूसरे साइड भी एक रिच्टेट बाट रहा है चुकि ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि यह रिक्टिफेर हमला लिकेश हो चुका है वहले एक रिक्टिफेर के अंदर में आप ब्रेज के अंदर में चार डायोड लगे हुए होते हैं और चारों का कंबिनेशन से ब्र हमारा खराब है चलिए दोस्तों इससे नीचे बाले को भी हम चेक कर लें कि दोना ही पैरलेल में लगे होते हैं और एक डीसी बैटरी से चलने के लिए ब्रीज इरेक्ट फैर लगा हुआ होता है वोगे दोस्तों जैसे कि मैंने नीचे वाला को भी चेक किया तो हमें इसमें भी कुछ प्रॉबलम दिख रहे हैं वैसे तो ठीक सो कर रहे हैं लेकिन चलिए दोस्तों हमें इसे दोनों को ही हम चेंज कर लेंगे इससे पहले फिर भी आपको हमें दिखा दूं कि जैसे कि यह तो ठीक बता रहे हैं बट उपर वाला हमारा खराब है जैसे कि उसमें लिकेश सो कर रहे करना चाहिए डायोड रेंज में ओके दोस्तों और अगर दोनों तरभी सो कर रहे हैं तो हमारा समझ लेना चाहिए कि हमारा इरेक्टिफियर जैसे हीट करेगा वो फिर से पुना सोट हो जाएंगे या उपन हो जाएंगे तो वैल जोस तो इस परशानी को दूर करने के लिए में इससे चेंज करना पड़ेगा और रेक्टिफियर का प्रॉब्लम तभी भी आता है जब यह हमारा मेन कंडेंसर अगर ब्लीकेज हो तो उस जितने भी हेट सिंग में लगे हो तैंश्टर हो सारे हीट होने सुरू हो जाएंगे ऐसा कई बार कई सेटों में मिला है वैल मैंने बताया कि डी सी के लिए एक डैड लगा हुए होता है सो मैंने आपको उंगली के मादम से सम्झाने का को सिस किया हूँ ओके दोस्तों आप क जैसे कि मैंने बतायाड इसेटिसन को मोडलर को झोलने नहां है ऊके दोस्तों इस पर कार से क्लेक्टर एमिटेर के पर ने के बाद हमने पाया की तयन संकर सीज्टर थीक है और इसनमें लगे हुए जो तीन है और बगल वाले हं उसमेंदम्य ही इ मत लगिवे हीटिंग है त और जैसे कि दोस्तों इस हिट्सिंग में जो लगी में टांश्टर हैं इसमें फावन सो वाले यह सारे ही खराब हैं और कैसे खराब हैं आपको चेक करता हूं और फिर मैं बताता हूं कि किस प्रकार से कैसे कैसे यह खराब है कि दोस्तों जैसे ही देखें आपने देखा कि यह कि देर सो हमके वेरिजिसन में सो कर रहे हैं कि यह अफ्ली सब्सक्राइब करने के लिए दोस्तों हम इसके क्लेक्टर के जो लेक से उसको उपन करेंगे और कुछ इस प्रकार से उपन करने के बाद हम कंफर्म करेंगे जहीं में कुण कुण सब्सक्राइब करेंगे जो थे खराब होंगे तो वहल तीन ही हमें यह रिजिटेंज के मताविक तो यह तीन ही हमारा एटे डें लगता है तो इस कंडिशन में आप तीन ही मॉस्पेट को चेंज करें क्योंकि एक हीट होने से दूसरा कभी मानगड जाते हैं स्व इनके लेक्स को उपन किये हैं केलेक्टर वाले को और ऊपन करने के बाद पुरोफिर हम इससे चेक करेंगे अगर दोस्ते मैं फिर से आपको से अन्वडोध करता हूं कि अगर आप मेरे चानल पर नए हैं मेरा नाम है अलोग निव वारत और दुकान की नाम है तो फिरेंस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें जैसे कि दोस्तों ये दोनों ही टांश्टर मैं आपको दिखा रहा हूं एक को पाया खराब है और ये भी तो ये दोनों टांश्टर फुल ले ही सोटेज हैं कि इस प्रकार से मैं आपको फिर से दिखा रहा हूं एक सो च्वाली ते तिसका ओम्स का स्वाटिंग सो कर रहे हैं क्योंकि ये फुली नहीं होने का रिजन है क्योंकि ये जो रिजिटेंस पाइब पांस वाट का जो लगा हुआ था उसके वज़े से इसके बेस ड्राइब का वूल्टिस का वरियसन कुछ अजब हो अलग होने के वज़े से ऐसा हुआ है ओके दोस्तों सो फ्रेंस आप इसे प्रकार से इन मस्वेटों को चेक कर लें टैंश्टर को अगर यह को उपन करने से कन्वि नहीं हो पाते हैं तो आप इसे बेस वाले बी जो लेक negotiation उनको भी उपन कर लें यह आप चाहिए तो तीनों को भी उपन कर चेक करें मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ चेक करके क्योंकि कई बार चेक करने का तरीका लोगों को पता है सिर्फ लोग जानते हैं कि सोट होता है मौसफट बार लेंग ऐसा नहीं क्योंकि मौसफट खराब होने का बहुत सारे रीजन है अब जैसे कि मैंने जैसे ही उपन किया तो सब्सक्राइब कर रहा है और यह देर सो है क्योंकि आया दिन कई तरह के मौसफट आने लगे हैं इस वाज़े से इसमें इस तरह के प्रावलम फेस करना पड़ता है और कोशिश रहा है दोस्तों कि आप जब भी मौसफट टाले बावन सो तो बढ़िया कंपनी की अच्छी क दोस्तों सो आप बने रही है हमारे चैनल पर और आप से अनुरोध है मैं बार बार करता हूं कि आप हमारे चैनल पर बने रहे हैं और मैं जो भी वीडियो डालों उसे फुल वाच करें जैसे कि मैंने पाया कि यह दोनों टांश्र फुली सोट है और यह हमारा एक लिकेज है तो दोस्तों इसके दोनों के हीटिंग के वज़े से ये भी खड़ाब हो जाते हैं तो इसे भी हमें चेंज करना है और इससे पहले हम इसमें जो ड्रेव कार्ड के लिए जो सप्लाई के लिए जो 33 वोल्ड 35 वोल्ड का जो सप्लाई जाता है सट दोस्ते जैसा कि मैंने बताया कि यहां इसे हम टांश्टर कों चेंज कर लेंगे तो इसे चेंज कर लेना है चुकि पहले ही मैंने लगा दिया था और उसके बाद मैंने शोल्डिंग किया उसे सो मैं आपको लगाते हैं और अटाते हुए नहीं दिखा पाया है क्योंकि वीडियो हमारा काफी लंबी हो जाती है यह आप जब भी कोई रेश्टेंस बदले जैसा कि यह 15 वाट का 49 वाट का रेश्टेंस है और वह 20 वाट का है तो थोड़ी लंबी है और ओके दोस्तों इसी परकार से मैंने जैसे ही मैंने सेट का यह रेश्टेंस और टाजमासवेटों को बदलने के बाद मैंने इससे हम फिन और चेक करेंगे तो किस परकार से इसको चेंज कर लेना है तो मैं आपको दिखारा है यह इस परकार से रेश्टेंस को लगा लेने और हाँ दोस्तों यह इसका कहाँकर maus maus fet टांश्टर है जो की बावण सो है और इसमें भी एक resistance जिस पर कार से hitting हो चुके हैं तो मैंने इसे भी देखा तो इसमें leakage था तो मैंने इसे भी नए एक लगा दिये हैं जिसमें चार मॉस्वेट हमने लगा हैं चलिए दोश्ते ही से हम इस परका से इसको connect कर लेंगे और connect करने के बाद ज्रोडिंग कर लेंगे क्योंकि फाइब resistance का जो तो पिस्वी को मैंने ओपन करने का रिजन था कि हीट करने के बाद नीचे से ड्राई हो जाते हैं इसके वाई लेक्स इसलिए हमें ने फुली चेक किये हैं कि हाँ यह ड्राई तो नहीं है और कई बार यह ड्राई होने पर जैसे ही लोड दीजेगा तो यह आपका चुर्पकर साउंड करेगा और एक अजीब सा जड़ जड़ का वाज करेगा जिसके वज़े से आपको फॉल्ट समझ में नहीं आएगा कि इसमें क्या हो रहा है ओके दोस्तों जैसे ही मैंने हीट सिंग से इस तीनों टांश्टों को किनेक किया और सोल्डिंग करने के बाद आद हम इसक को कनेक कर दिये हैं जो कि 55 वॉल्ट का सपलाई होता है अरता और आलिस से पसपनण वॉल्ट और यह ड्राइव ड्रेवर काड से निकली वी इससपलाई है और जिसे हम कनेक करेंगे करने के बाद में हम इसे फिर सेट को हम ऑन करके देखेंगे ऑके दोस्तों जैसे मैंने बत से को बदलने के बाद हमने बाल को भी आम करने कर लिए और करने के बदो करेंगे सेट आउन करके ओके दोस्तों कुछ इस परकार से मेंटर के प्रोड को बड़ी से ग्राउंड करने के बाद हमने देखा कि 05 चुकि हमारा यह दोस्तों इसके 200 वोल्ट में के रेंज में था कलेक्टर पर इसका करेंगे जैसे ही मैंने किया तो पाया की जिरो पंटर बावन के असपास है सो फ्रेंस यह सेट हमारा हो को जुका है हमने फिस सेट को अनौफ करके आपको दिखा है कि किस प्रकार से यह दोनों इंदिकेटर इसके जल रहे हैं और मैंसे ओके दोस्तों जैसे मैंने लीड वार को आडियो क्लिक किया तो पाया कि हमारा आडियो कंपलीट हो चुका है दोस्तों फिर में लेंगे नेक्स्ट वीडियो में इस परकार के वीडियो के लिए तब तक के लिए जाएं दोस्तों जैभारत